Hello and welcome friends, I am Dr Brajpal Singh. और दोस्तों, एक बच्चे के लिए अच्छा न्यूट्रिशन किसको कहेंगे? एक अच्छा न्यूट्रिशन वो है जो बच्चे की बॉडी को तो स्ट्रांग बनाए बनाए, साथ में उसके दिमाग को भी स्ट्रांग करे। आपके साथ दो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स मैं शेयर करता हूं। पहली चीज कि एक बच्चे का जो हेड जो है, हेड की साइज जो है वो उसके दो साल आते आते 90 परसेंट हो जाती है जो एडल्ट की हेड साइज होती है। मतलब उसके दो साल में इतना विकास हो जाता है कि 90 परसेंट एडल्ट की हेड साइज बच्चे के दो साल के होने पर कंप्लीट हो जाती है। दूसरा फैक्ट कि बच्चा इन दो साल में जो भी खाना खा रहा है उसका 75 परसेंट जो बॉडी यूज लेती है वो हेड की ग्रोथ के लिए लेती है, ब्रेन की ग्रोथ के लिए लेती है। तो आप समझ सकते हैं कि इन शुरुआती सालों के अंदर एक बच्चे के लिए जो न्यूट्रिशन है उसकी कितनी बड़ी इंपॉर्टेंस है, वो उसकी पूरी लाइफ को ही अफेक्ट करेगा। तो आप उस समय उसे क्या खिला रहे हैं, क्या पिला रहे हैं, ये उसके पूरे जीवन को निर्धारित कर सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चे को उसका पहला खाना कब दें, क्या दें, और साथ में शुरू के जो छः से नौ महीने हैं उसमें उसकी डाइट क्या रहे। ये बताने से पहले मैं एक चीज़ आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा कि आप ये हमेशा याद रखें कि छः से नौ महीना, या इसको मैं आगे भी बढ़ा सकता हूं कि छः से बारह महीने तक भी बच्चे की जो एनर्जी का मेन सोर्स रहेगा वो ब्रेस्ट फीडिंग ही रहेगा, या वो जो दूध पिला रहे हैं आप वो ही रहेगा। तो छः से बारह महीने तक भी एनर्जी का मेन सोर्स जो है, न्यूट्रिएंट्स का मेन सोर्स जो है वो ब्रेस्ट फीडिंग ही है, या वो जो मिल्क आप उसे दे रहे हैं। यहाँ पर हम उसे सॉलिड फूड ऐड करना स्टार्ट कर देते हैं। And according to World Health Organization जब हम स्टार्ट करते हैं वो एज है उसकी छः महीने पे, सिक्स मंथ पर हम उसे सॉलिड स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि पहला खाना जो हम सॉलिड दे रहे हैं वो कैसा होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये जो पहला खाना है ये पॉरिज के रूप में होना चाहिए, मतलब कोई दलिया है, खिचड़ी है, कुछ इस तरह का खाना होना चाहिए। इसमें हम क्या-क्या इंक्लूड कर सकते हैं? दलिया हो गया, खिचड़ी हो गई है, सेरेलैक जो हम यूज करते हैं, और वो उस, अच्छा इसलिए भी है क्योंकि उसमें आयरन रिच है। आप फ्रूट्स को अच्छे से मैश करके वो यूज कर सकते हैं, वेजिटेबल्स जो हैं उनको अच्छे से मैश करके और वो उसको खिला खिला सकते हैं।
तो ये कुछ खाने हैं जो कि आपका जो ये बच्चे का जो स्टार्ट करेंगे वो पॉरिज के रूप में होगा। यहाँ पर मदर्स जो बड़ी गलती करती हैं वो क्या करती हैं कि वो इस पॉरिज को बहुत ज़्यादा डाइल्यूट कर देती हैं। अब ज़्यादा डाइल्यूट करने से दो नुकसान हैं। पहला नुकसान तो ये है कि उस पॉरिज के अंदर जो भी न्यूट्रिएंट्स थे उनकी कमी हो गई है, डेफिशिएंसी हो गई है। और दूसरा नुकसान कि अब जो बच्चा वो इतना डाइल्यूट हो चुका है कि बच्चा उसे लेगा तो वो उसे लाइक एज मिल्क की तरह ही स्वेलो करेगा। तो हम जो उससे ये छः महीने पर जो च्यूइंग के मूवमेंट जो एक्सपेक्ट कर रहे थे वो नहीं आएंगे। तो इसलिए मेरी ये सुझाव है कि आप जब भी जो पॉरिज बना रहे हैं वो थोड़ा थिक होना चाहिए, और वो थिक इतना होना चाहिए कि जब आप स्पून से उसे ले रहे हैं तो स्पून से वो टपकना नहीं चाहिए। तो ऐसा थिक पॉरिज जब आप उसे देंगे तो वो च्यूइंग मूवमेंट्स जो है अपने जबड़े के जो उसके मूवमेंट्स हैं उनको वो स्टार्ट करेगा। तो फ्रेंड्स, अब जो सेकंड क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि बच्चे को ये कितनी बार खिलाएं। तो देखिए, इस एज पर छः महीने के एज पर बच्चे का स्टोमक साइज जो है वो बहुत छोटा है। आप उसे दो या तीन चम्मच सुबह और दो या तीन चम्मच शाम को दें। अगर वो एक्सेप्ट जितना है वो एक्सेप्ट एक्सेप्ट कर रहा है उसे उतना ही खिलाएं। अननेसेसरी उसे एनकरेज मत करें या ज़्यादा खिलाने की कोशिश नहीं करें। जैसे जैसे वो बड़ा होगा उसके स्टोमक की साइज़ बढ़ेगी और वो खुद ही ज़्यादा एक्सेप्ट करेगा। कई बार मेरे से पूछा जाता है कि आप डाइट चार्ट बताइए छः महीने के बच्चे का। तो कई बार मैंने कई जगह पर कुछ चैनल्स में देखा भी है कि वो बता रहे हैं नौ बजे ये दीजिए, बारह बजे ये दें, दो बजे ये दें। देखिए, मेरी ओपिनियन तो ये है कि आप बच्चे के फीडिंग मूवमेंट्स को देखिए, क्या उसकी इच्छा हो रही है खाने के लिए तो आप खिलाइए। वो अपने हाथों को मुंह में ले रहा है, आपका जो फूड है उसमें इंटरेस्ट दिखा रहा है, अगर ऐसे उसको आपको लग रहा है कि ये सब है तो आप उसे खिलाइए। इसमें भी ब्रेस्ट फीडिंग पहले कराएंगे फिर खिलाएंगे। और जैसे जैसे बच्चा बड़ा होगा, ग्रो होगा, वैसे वैसे उसका ओरल इंटेक नेचुरली बढ़ता जाएगा। कई जगह पर मैंने ये भी देखा है कि वो ये बता रहे हैं कि आप बच्चे को खीर खिला सकते हैं, हलवा खिला सकते हैं, बहुत सी मीठी डाइट के बारे में दूध बिस्किट के लिए कहा गया है। तो देखिए, मेरी ओपिनियन ये है कि प्लीज़ आप बच्चे को मीठी चीज़ें मत दें। आपके बच्चे को मीठी चीज़ नहीं देने का कारण ये है कि बच्चे का जो टेस्ट के लिए प्रेफरेंस है वो शुरुआत के तीन सालों में डेवलप हो जाता है। मतलब तीन साल के बाद बच्चा उन फूड्स को एक्सेप्ट करेगा, पसंद करेगा जो उसने इन तीन साल में खाए हैं। तो आपने अगर उसे हेल्दी nutritious food दिया तो वो अपने पूरी लाइफ में उसे पसंद करेगा। तो आप कम स्वीट वाले इवन फ्रूट्स भी आप दे रहे हैं तो वो कम मिठास वाले फ्रूट्स जो हैं वो उसे दीजिएगा। और एक बहुत बड़ी बात कि एक साल से पहले की एज में बच्चे को कभी भी शहद नहीं दें, नो हनी।
तो मेरे तरफ से जो डाइट चार्ट है वो तो यही है कि जब भी आप बच्चे को देख रहे हैं कि वो फीडिंग के लिए, खाने के लिए उत्सुक है, अपने हाथों को मुंह में ले रहा है, खाना चाह रहा है, खाने में इंटरेस्ट दिखा रहा है, तो आप खिलाइए। धीरे धीरे बड़ा होगा, अपने आप उसकी भूख बढ़ेगी, अपने आप उसकी खाने की मात्रा जो है वो बढ़ेगी। अब यहाँ पर एक चीज़ और रहती है हाइजीन वाली, कि आप जब भी बच्चे को फीड करा रहे हैं तो ध्यान रखिए कि ये जो बच्चे हैं इनके हाथ कई बार क्रॉलिंग करते रहते हैं तो हाथ गंदे होते हैं, उन्हीं को ये मुंह में लगाते हैं। तो फीड कराने से पहले मदर या जो भी खिला रहे हैं वो अपने हाथ भी अच्छे से वॉश कर लें और साथ में बच्चे के हाथ को भी वॉश करें। तो दो चीज़ें हमें बच्चे के डाइट के अंदर प्रमोट करनी है और दो चीज़ें अवॉइड करनी है। आप FRUITS AND VEGETABLES को प्रमोट कीजिए, आप जो भी मैश करके फ्रूट्स दीजिए, मैश करके वेजिटेबल्स दीजिए, सेरेलैक दे सकते हैं क्योंकि उसमें आयरन है। और दो चीज़ें जो अवॉइड करनी है, शुगर को अवॉइड करना है और सॉल्ट, नमक को अवॉइड करना है, क्योंकि नेचुरली नमक इन फ्रूट्स के अंदर, वेजिटेबल्स में प्रेजेंट है। तो दोस्तों ये मैंने कुछ शेयर करा कि आपको छः से नौ महीने तक अपने को बहुत ज़्यादा फीडिंग के ऊपर नहीं ध्यान देना है। और अगला जो मेरा वीडियो रहेगा वो ये रहेगा कि बच्चे की जो डाइट होती है या जो इनको हम खिलाते हैं, ये कितने तरह की टाइप ऑफ डाइट्स, कितने तरह की टाइप हो सकती हैं, उसमें उनको कहाँ कहाँ से प्रोटीन मिल रहा है। इंटरेस्टिंग वीडियो है, आप ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो आपको पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and please subscribe the channel. Thank you.